subscribe कीजिए Fk guru channel को और beal icon को भी दबा दीजिए हमारे लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। चलिए दोस्तों, हम आगे चलते हैं।
हेलो दोस्तों, आप देख रहे हो Fk guru channel. दोस्तों, इस चैनल को आपने subscribe नहीं किया, सबसे पहले इसको subscribe कीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और comment जरूर कीजिएगा, दोस्तों को आप शेयर भी कर सकते हैं। आज हम बात करेंगे 10 बकरी से हम 4.5 लाख से ऊपर कैसे कमाएं, कौन सी नस्ल की बकरी है जिस जो इतना पैसा हम कमा सकते हैं। तो आइए सबसे पहले हम जानते हैं नस्ल के बारे में, कौन सी नस्ल की बकरी आप पाल सकते हैं जिससे आप ज़्यादा पैसा कमा सकते हो। सबसे पहला है अफ्रीकन बोअर प्रजाति, उसके बाद है सिरोही, उसके बाद है आपको जमुनापरी, ब्लैक बंगाल भी है। तो आप ये सब बकरी की नस्ल पाल कर आप अच्छा पैसा यानी अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। मान लीजिए हमारे पास 10 बकरी यानी 9 बकरी एक बकरा है, 10 हो गया। अगर 9 बकरी बच्चा साल में 4 बार वो बच्चा देती हैं, जनवरी में एक बकरी 2 बच्चा को पैदा की, यानी 9 बकरी 18 बच्चा को पैदा किया। हम 6 बच्चा को हम मान लीजिए मर गया या कुछ हो गया, लगभग 12 बच्चा बचा जनवरी के महीने में मान लीजिए। उसके बाद 12 आपका हो गया, उसके बाद फिर वो जून या जुलाई में फिर बच्चा देगी, फिर वो मान लीजिए हम वो भी 18 हुआ, 18 में से हम उसको 12 रखते हैं, 6 हम उसको भी मान लीजिए मर गया या कुछ हो गया, उसको वेस्ट हम कर देते हैं। तो 12 एक साल का हो जाएगा। जब दिसंबर में हम उसको बेचेंगे तो 12 जो है एक साल का हो जाएगा, और जो जून में बच्चा दिया है वो आपको 12 जो है आपको 6 महीना का हो जाएगा। अब बात करते हैं कि एक साल में कितना वेट या 6 महीना में कितना वेट होगा। ये जो नस्ल की जो बकरी हम बताए हैं, ये नस्ल की बकरी 6 महीना में कम से कम 40 से 42 केजी वेट होता है और साल में 90 से लेकर 100 केजी इसका वेट होता है। डेढ़ साल में 120 से लेकर 150 केजी तक इसका वेट होता है। मान लीजिए हम साल में इसको बेचना है, जनवरी में बच्चा पैदा हुआ था, दिसंबर में हम जाकर उसको बेचते हैं तो ये एक साल का हो जाएगा। तो आप एक साल में बेच रहे तो मान लीजिए 90 केजी का है, 400 रुपये पर केजी ये सेल होता है कम से कम, उससे 500, 600, 700 रुपया भी है, कम से कम 400 रुपया केजी आप उसको सेल भी करते हैं तो आपको 36,000 रुपया जो 12 बकरी का हो जाएगा जो एक साल की हो गई है। और जो 6 महीना का हुआ है उसका हो जाएगा 18,000 के हिसाब से आपको 1,92,000, यानी मिला के पूरा चार लाख तीस हज़ार रुपया बारह बकरी का हो जाएगा जो एक साल का है, और एक लाख बानवे हज़ार रुपया यानी एक लाख नब्बे हज़ार रुपया वो हो जाएगा आपको जो छः महीना का है। दोनों मिला के आपको छः लाख बीस हज़ार रुपया आएगा। अब हम बात करते हैं खर्च का। अगर हम एक साल किसी बकरी को या बकरा को पालते हैं तो उसमें छः हज़ार रुपये ज़्यादा से ज़्यादा खर्च आएगा, कम से कम नहीं ज़्यादा से ज़्यादा छः हज़ार रुपया उसमें खर्चा आएगा एक साल पालते हैं तो। तो मान लीजिए हमारे उससे हमारे पास दस बकरी और नौ बकरी एक बकरा है, दस वो हो गया, प्लस हमारे पास बारह जो उसका बच्चा जो एक साल का हो गया था, ये मिला के बाईस हो गए। और उसके बाद बारह जो है छः छः महीना वो खर्चा तीन हज़ार रुपया आएगा, तो छत्तीस हज़ार रुपया ये हो गया। और बाईस का छः हज़ार से आप काउंटिंग कर सकते हैं, यानी लगभग एक लाख तीस से एक लाख पैंतीस हज़ार रुपया ये हो गया, प्लस छत्तीस हज़ार रुपया जो छः महीना का जो बच्चा है वो हो गया, मिला के एक लाख एक लाख सत्तर हज़ार रुपया पूरा खर्चा आपका आएगा। उसके बाद हम बात करते हैं कि आप हम एक लाख सत्तर हज़ार निकाल लेते हैं, चार लाख पचास हज़ार आपको मुनाफा होगा।
छः लाख बीस हज़ार।
उसके बाद एक और बात मैं बता दूं कि अगर जो आपको थर्टी यानी तैंतीस परसेंट जो बकरी आपको मर गई या उसमें से अगर आपका नसीब अच्छा है तो अब बकरी भी उसका भी आपको बेनिफिट आएगा। अगर आपका नसीब अच्छा हो, ज़िंदा है, कुछ बच्चा ज़्यादा हो गए तो उससे भी आपको ज़्यादा बेनिफिट होगा।